Hello friends, welcome to my channel. आज हम nighty की कटिंग और Stitching करेंगे। तो इसके लिए मैंने थ्री मीटर फैब्रिक लिया है, ये रेयॉन का है। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक को लंबाई में डबल फोल्ड करके रखा है। ये देखिए यहाँ पर ये डबल फोल्ड है। अभी हम इसको फोर फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से हमें इसे उठाते हुए फोर फोल्ड कर लेना है। तो हमने यहाँ पर फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है। ये देखिए यहाँ पर हमारी ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और इसकी जो लेंथ है वो हमने 57 इंच ली है। रेडी लेंथ 55 इंच है, 2 इंच हमने मार्जिन लिया है। अभी यहाँ पर जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ से हम 2 इंच पे मार्क करेंगे। पूरा ऊपर से नीचे तक हमें 2 इंच पे मार्क कर लेना है और उसके बाद हम स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। तो इस तरह से हमने लाइन ड्रा कर ली है। अभी सारी मार्किंग हम लाइन के इस तरफ करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे। तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सेवन इंच। उसके बाद हम आर्मोल लेंगे। तो आर्मोल भी सेवन इंच है, लेकिन हम आर्मोल वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो आर्मोल मैं ले रही हूँ एट इंच, क्योंकि nighty हम लूज़ ही पहनते हैं। इन दोनों पॉइंट्स को जॉइन करते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus three inch margin लेना है। तो यहाँ पर हमें थ्री इंच मार्जिन लेना है क्योंकि nighty हमारी लूज़ रहेगी, इसके लिए हम थ्री इंच मार्जिन लेंगे। तो मैं ले रही हूँ थर्टीन इंच। आपका जो चेस्ट का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, प्लस उसमें थ्री इंच मार्जिन ऐड कर लेना है। अभी ये इस निशान को हम क्रॉस में एक्सटेंड कर देंगे नीचे बॉटम तक। यहाँ पर हमें कमर का निशान नहीं लगाना है, इसको क्रॉस में एक्सटेंड कर देना है। अभी हम आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से हम आर्मोल का शेप देंगे। ये हमारा बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से एक और आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट का आर्मोल है। तो मार्किंग हो गई है। यहाँ पर हम नेक की कटिंग नहीं करेंगे, नेक की कटिंग हम बाद में करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बैक आर्मोल से कटिंग कर लेंगे। तो हमने कटिंग कर ली है। अभी ये जो हमारा टू इंच का एक्स्ट्रा फैब्रिक है, यहाँ पर हम एक कट लगा लेंगे।
तो अभी हम इसको ओपन करेंगे और इसमें से हम बैक पार्ट को साइड में रख लेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद हम फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर लेंगे। तो हमने फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो जो साइड से बचा हुआ कपड़ा था उसे हमने लिया है और इसको हमने फोर फोल्ड किया है। ये देखिए यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। अब यहाँ पर हम स्लीव्स की ब्रॉडनेस लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ टेन इंच। जितना आपका आर्मोल है उससे दो से तीन इंच ज़्यादा लेना है। अब यहाँ पर हम टू पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से हम स्लीव्स का शेप देंगे। इस तरह से हमें स्लीव का शेप दे देना है। अभी हम स्लीव्स की लेंथ लेंगे तो स्लीव्स की लेंथ है फाइव इंच प्लस वन इंच हम मार्जिन लेंगे तो सिक्स इंच पर निशान लगा लेंगे। अब यहाँ पर हम स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सेवन इंच। अभी इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव की कटिंग कर ली है। यहाँ पर हम सेंटर में एक कट का निशान लगा लेंगे। उसके बाद हम स्लीव को ओपन करेंगे और स्लीव की दोनों सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। और उसके बाद ही हमें फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ कर लेना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। तो हमने फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। तो ये इस तरह से हमारे दोनों साइड के दो स्लीव्स हैं। अभी हम स्टिचिंग करेंगे तो ये हमने फ्रंट का पार्ट लिया है, इसको हम उल्टा करेंगे। और यहाँ पर जो हमने टू इंच का एक्स्ट्रा कपड़ा लिया था और देखिए यहाँ पर हमने कट का निशान भी लगाया था, तो यहाँ से हम नीचे की तरफ एट इंच पे मार्क करेंगे। और यहाँ तक हम स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे एट इंच तक। और अभी यहाँ से यहाँ तक हम इसे स्टिच कर लेंगे। तो हमने इसे स्टिच कर लिया है यहाँ तक। अभी हम इसको ओपन करेंगे सीधी साइड में।
तो सेंटर में ये हमारी इस तरह से प्लेट आएगी। अभी ये जो बैक साइड में कपड़ा है, इसको हमें ओपन करके अच्छे से प्रेस कर लेना है। तो इस तरह से हमने इसको प्रेस कर लिया है। अभी हम इस पर नेक की कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको सेंटर से फोल्ड कर देंगे। ये देखिए, इसको सेंटर से फोल्ड करना है। जो सिलाई है वो हमारी बीच में आनी चाहिए। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ 2.5 इंच और नेक डीप में ले रही हूँ 5 इंच। उसके बाद हम राउंड शेप दे देंगे और नेक की कटिंग कर लेंगे। तो हमने फ्रंट नेक की कटिंग कर ली है, अभी हम इसे ओपन करेंगे। अभी हम नेक पार्ट बनाएंगे तो इसके लिए हमने तिरछी पट्टी ली है, क्रॉस स्ट्रिप। आप यहाँ पर नेक के शेप की स्ट्रिप भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास फैब्रिक कम था, इसके लिए मैंने तिरछी पट्टी ली है। इसे हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। यहाँ पर हमें छोटे-छोटे कट लगा लेने हैं। कट लगाते टाइम पे ध्यान देना है कि हमारी सिलाई ना कटे। उसके बाद हमें स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में डबल फोल्ड कर देना है और इस तरह से हमें फ्रंट का नेक रेडी कर लेना है। अभी हमने बैक का पार्ट लिया है, इसे हमने उल्टा रखा है। यहाँ पर भी जो हमने टू इंच का एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया था, यहाँ से नीचे की तरफ हम एट इंच पे मार्क करेंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे और एट इंच तक हम इसे स्टिच कर लेंगे। तो हमने इसे स्टिच कर लिया है। अभी हम इसे ओपन करेंगे और पीछे की तरफ जो हमारा फैब्रिक है इसे हम ओपन करते हुए अच्छे से प्रेस कर लेंगे। तो हमने इसको प्रेस कर लिया है। अभी हम इसको सेंटर से फोल्ड करेंगे और हम नेक की मार्किंग कर लेंगे। तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ 2.5 इंच और बैक नेक मैं ले रही हूँ 4 इंच और राउंड शेप दे देंगे और नेक की कटिंग कर लेंगे। तो हमने बैक नेक की कटिंग कर ली है। अभी हम इसको ओपन करेंगे।
और बैक नेक बनाने के लिए भी हमने तिरछी पट्टी ली है, इसे हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। और उसके बाद हम इस स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में डबल फोल्ड करके बैक नेक रेडी कर लेंगे। तो हमने बैक नेक रेडी कर लिया है। अभी हम फ्रंट का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे। तो हमने शोल्डर्स को अटैच कर लिया है। अभी हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो स्लीव को हमें शोल्डर के ऊपर उल्टा रखना है और इसे स्टिच कर लेना है। और इसी तरह से दूसरा स्लीव भी अटैच कर लेना है और स्लीव के बॉटम को हमें डबल फोल्ड कर देना है। तो हमने स्लीव को अटैच कर लिया है। अभी हम इसको उल्टा करके दोनों साइड से सिलाई लगा देंगे और इसका जो बॉटम है इसको हम डबल फोल्ड कर देंगे इस तरह से।